हेलो फ्रेंड्स, आज हम क्लास टेंथ के मैथमेटिक्स के चैप्टर टू का एक बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन करने वाले हैं, जो कि है पॉलिनोमियल का क्वेश्चन। ये क्वेश्चन 2020 में और 2022 में पूछा भी गया था। तो क्वेश्चन है कि द्विघात बहुपद, यहाँ पे पॉलिनोमियल दिया गया है x square minus two x minus eight और इसके नंबर ऑफ जीरोस हमको पता करना है। सबसे पहले इक्वेशन को लिख लेते हैं। इक्वेशन है, सॉरी पॉलिनोमियल है x square minus two eight minus eight. तो इसको सॉल्व करने के लिए, इसके रूट निकालने के लिए, यानी इसके सॉल्यूशन को निकालने के लिए इस टर्म को देखेंगे। ये जो टर्म है कांस्टेंट टर्म है, जिसके साथ कोई वेरिएबल नहीं है। तो इस ऐसा नंबर, ऐसे हमें कोई दो नंबर्स लेने हैं, मान लीजिए ए और बी, जिसका कि जब हम मल्टीप्लिकेशन करें तो वो माइनस एट आ जाए, और जब उसका प्लस माइनस एडिशन करें, यानी प्लस माइनस करें तो वो हो जाए माइनस टू। तो एट तो प्रोडक्ट, तो सबसे पहले दिमाग में आ जाएगा फोर टू जा एट। देखिए अगर फोर इंटू टू करें तो एट आ जाएगा, और मान लीजिए फोर में से दो घटा देते हैं तो दो भी आ जाता है। तो ये जो दो नंबर्स हैं फोर और टू, इसको सेटिस्फाई कर रहा है ये पॉलिनोमियल। तो अब हम इसको इस हिसाब से लगा देते हैं। तो ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर, यहाँ पे माइनस साइन ग्रेटर होना चाहिए तो यहाँ पे लिख देते हैं minus four x plus two x, minus plus minus minus two x हो जाएगा, और यहाँ पे हो जाएगा minus eight, minus four into two करेंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस एट हो जाएगा। इसको सॉल्व कर लेते हैं। यहाँ पे ये एक्स है तो ये एक्स आ जाएगा, ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस फोर, ठीक है। यहाँ से मल्टीप्लाई करके देखिए कि गलत तो नहीं है, तो ये हो जाएगा x square minus four x, यहाँ पे प्लस टू को ले लेते हैं बाहर, एक्स और माइनस हो जाएगा four, two into x two x, four two जा माइनस एट। अब देखिए एक्स माइनस फोर यहाँ पे कॉमन आ जाएगा, एक्स प्लस टू यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। रूट्स ऑफ द इक्वेशन निकालना है तो इसको हम किसके बराबर कर देंगे, अब इसको कर देंगे ज़ीरो के बराबर। तो अब ये x minus four equal to zero and x plus two equal to zero, number of zeros निकालने थे चूँकि, तो x बराबर माइनस फोर इधर आ जाएगा तो क्या हो जाएगा plus four and x minus two इस साइड, ये एल एच एस साइड है, एल एच एस साइड में अगर प्लस साइन रहता है और उसको हम आर एच एस में लेके आते हैं तो साइन हो जाता है चेंज, तो ये हो जाएगा x माइनस टू। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा एक्स फोर और माइनस टू।